हेलो दोस्तों, काफ़ी लोगों का ये पूछना होता है कि हमारा जो रूम है उसमें कितना पेंट और कितनी पुट्टी लग जाती है और कितना वह पक्का पेंट लगेगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि कितने बाई कितने के रूम में कितना पेंट और पुट्टी लगती है। दोस्तों ये जो रूम है 14 बाई 17 का रूम है। इस रूम में 10 किलो पेंट लग रहा है, यानी कि एक दीवार पर 2 किलो। अगर आपका रूम 12 बाई 12 का रूम होता है तो उस पर आपका 6 किलो पेंट लगेगा। तो दोस्तों ये जो मैंने पेंट करा है ये वाइट पेंट करा है, सिंगल कोट, ये वाइट सीमेंट करा है। वाइट सीमेंट देखो ऐसा चमकता है दीवार पर। और फिर मैंने इस पर ही डबल कोट पेंट मारा है। ये मैंने अभी वाइट सीमेंट का एक कोट मारा है अपनी इन दीवारों पर। अब मैं दिखाता हूँ दूसरी साइड में। ये मेरा बंदा है, इधर को डबल कोट फाइनल कर रहा है। तो ये डबल कोट वाइट पेंट के ऊपर डबल कोट पक्का पेंट है, ये पक्का पेंट डबल कोट फाइनल है और साइडों में अभी रह रहा है। तो दोस्तों ऐसे भी बहुत अच्छी शाइनिंग आती है। अगर आप पुट्टी के ऊपर करो तो पुट्टी का तो ब्रांडेड मामला होता है, पुट्टी ब्रांडेड में आती है, डबल कोट पुट्टी और फिर प्राइमर और फिर डबल कोट पेंट। दोस्तों ये सबसे ऊपर भी कंप्लीट कर दिया, ये साइडों में रह दिया है मामला। ये जो है इस दीवार पर भी मुझे अभी वाइट सीमेंट मारा है, डबल कोट मुझे पेंट मारना है। इस पर भी देख सकते हो ये कैसी शाइनिंग आएगी इसमें बाद में। इसी तरीके से शाइनिंग आएगी जैसे मैं दिखाता हूँ। देखो मैंने हाथ के साम-, मोबाइल के सामने कैमरा रखता हूँ, देखो ये देखो, और इस पर जूम करने पर भी कोई दाग धब्बा दीवार पर नहीं दिखाई दे रहा, इसी तरीके से आएगी। तो दोस्तों I hope अब समझ गए होंगे आप। तो मैं आपको ये और बता दूं कितना खर्चा आएगा एक रूम में। एक रूम में 12 बाई 12 के में 6 किलो पेंट लगेगा और 20-20 किलो के 3 कट्टे लगेंगे, यानी कि 60 किलो पुट्टी लगेगी। और इसमें, अ, 6 किलो पेंट हो गया। और इस पर एक कोट जैसे पुट्टी करोगे फिर प्राइमर लगेगा आपका, 3 किलो प्राइमर लगेगा इस पर। अभी हमारा जो बरामदा है, अभी हमने बरामदे में डबल कोट करा नहीं है, वो सॉरी वाइट सीमेंट करा नहीं है, फिर बाद में करेंगे। इसकी भी वीडियो हम लोड, अपलोड करके बताएंगे। इससे पहले हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें। जय हिंद, जय।